अब इदायक तोड़के लाइए मैं आपको मुख्मंत्री बनाता हूँ आप में जो वादे किये थे जो सपने दिखाए थे उसको तर समय पर पूरा करा दें इसलिए अब सूचना आ रही है कि एक दिसंबर को मैंन पूरी छोड़के रामपूर जाएंगे नेताओं के बसका नहीं को भारत को जोड़ता है मैं बहुत कड़वी बात पूर रहा हूँ तो नमस्कार मैं हूँ आलोग पाठक और आप देख रहे हैं टोटल समाचार मेरे हाथ में किताब है यानि जो द्रूवों पर बर्फ जमीवी है उनका पिघलना रोका जाए सकता है क्या यह किताब अमेरिका में हाई स्कूल में पढ़ाई जाती है और इस किताब का एक चेप्टर है सेवन्थ चेप्टर इसका टॉपिक है यानि जो ग्लेसियर्स हैं ग्लोबल वार्मिंग की वज़े से उनका पिघलना रोकना असंभाव है यह चेप्टर लिखा है भारत राज सिंग और ओमकार सिंग भारत राज सिंग वरतमान में स्कूल आफ मैंजमेंट साइंस लखनो के डिरेक्टर है लेकिन यह उनका एक पर्चा है एक पर्चा यह है कि उन्होंने मेकैनिकल इंजिनिंग किया था उसके बाद यह उत्तरपदेश राजकी निर्मान निगम में इंजिनियर ने जुएंग किया और 2004 में इस चेर्मेन उत्तरपदेश राजकी निर्मान निगम के पत से रिटायर हुए उसके चुकि भरत राज सिंग की दिल्चस्पी सुरू से ही इन्वार्मेंट में रही तो इन्होंने रिटायर्मेंट के बाद इस फिल्ड में काफे रिसर्च किया और उसी का नेतीज़ा है कि इन्होंने उसके काफे रिसर्च की और प्येज डी की और किताब लिखेंड का कुछ कंटेंट अM gold ने अपने के 10 विध्यारतिओं के पढ़ने के लिए इस किताब में सामिल किया है जरा इस किताब के बारे में और इन्वार्मेंट में जो चेंज हो रहा है उसके बारे में जानने के लिए हम प्रोफेसर भरत राज सिंग से बात करेंगे और उनसे कुछ सवाल पूछना चाहते हैं सर यह आप चुकी मेकेनिकल इंजिनियर थे और आपने पूरी नौकरी अंठावन साल की उमर तक उत्तरप्रदेश राज की निर्माग डिगम में अजी अम्डी रहे हैं फिर अंठावन साल की उमर के बाद लोग आराम करना चाहते हैं लेकिन आप रिसर्च में आये और इंवार्मेंट पर आपने काफी रिसर्च किया है इसके पीछे का कारण क्या है देखे बहुत बहुत धन्यवाद आपको और स्रोतागणों को के इनवार्मेंट जो इस समय राव हुआ जलवाई परवर्तन ये एक दिन में नहीं घटित हुआ और कहा भी जाता है कि देरे देरे परवर्तन सब चीज़े में होता है लेकिन जो जंशंख्या यहां बढ़ी पुरे विश्व की वो उससे आवश्षक्ताइं बढ़ गईं आवश्षक्ताइं बढ़ने से सारे जगह अद्यूगी करण फहला और उसके साथ साथ ही हमारी मु और यह देखा गया कि यह तापमान दीरे-दीरे वैशिक तापमान बढ़ रहा है। इसका मैं थोड़ा उदाहन दूगा अमेरिका में 1956 में मैरियन किंग हुवर्ड नाम के एक जॉलोजिस्ट थे उन्होंने का कि अमेरिका जो है धूं से जल रहा और धूएं निकल रहे हैं। आने वाला समय ऐशा होगा कि हमें इस पर कंट्रोल करना पड़ेगा नहीं पूरे विश्ट की तवाही इससे दिखी जा सकती है। लेकिन उनको उनके बात को लोगोंने उनकी उमर को देखती हुए कहा कि इनको साहिद मेंटली डिसार्डर हो गए है। मतलब जो उन्होंने भर्षवानी की थी कि जिस तरह से टंपरेचर बढ़ रहा है उस तो उनको समाज ने अमेरिकी समाज में को पागल समझ लिया। उनको और वो पदिश्चित क्योंकि अल्री इस उमर में थे वो टिटाय भी हो गए। उनकी बात वोगोंने यह भी कहा था। यह आने वाले समय में आपको बानो और इस सब पर जो भी है कोई इन्वार्मेंट इसके लिए एक्ट बनाना पड़ेगा और चीजों को कंट्रोल करना पड़ेगा। और 1995 तक हर हालत में नहीं तो पूरे धुनिया में इसका बहुत बुरा एफेक्ट पड़ेगा। और इग्जैक्टली अमेरिका ने 1995 में इन्मार्मेंटल एक्ट बनाये। अब आए यह वह कैसे और क्यों हो रहा है। तो पहली चीज थी पेड़ पावदे जितने प्रकिर्ट को हम जितना दुछ से दोहन करें हैं और प्रकिर्ट को बिनस्ट कियें हैं। उसका एक बहुत बड़ा रोल है। लेकिन वह भी आप क्योंकि हैं। क्योंकि आपकी जन्संख्या बढ़ती रही। और अधियोगी करण्ट जो भी हुआ वो अनाप्षनाप तरीके सुझे प्लाइंड वेसे नहीं हुआ कि हम दर्ती नुक्सान नहों हो हमारे नेचर पर कोई प्रकिर्ट नुक्सान नहों हो आने वाली जन्रेशर पर इसका इफिक्ट न पड़े। और बाणों की संख्या बड़ी। और एक ही टेक्नालोजी यूज होती रही कि जो हम इधन जला करके इनर्जी शक्ति का प्यूप किया जाए। तो यह मुख्यकान रहा और इसका अनुमान 1990 में यह वग भी यह तो कुछ ऐसा महसूस हो रहा है। यह उसके पहले आप देखें अगर ध्यान होगा तो 1974 से 77 तक वीजल उजल पर बड़ी क्राइसिस क्रियेट हो गई कि डिजल नहीं मिल रहा बाहन बढ़ गए उस खपत ज्यादा हो गई कुछ ऐसी राशनिंग हो गई थी। मुझे याद है। और उसके बाद नब्बे पर यह देखा गया कि हाँ अगर नब्बे को हम जीरो मान लें डाटम मान लें तो आज के दिन से ओवराल पर नव कांस्यूइंट हैं जिसमें आपका ग्लेशियर भी आता है जिसमें ओशीन आते हैं शमुद्रा पर प्रस्वी आ आते हैं वातावर्ण आता आस्मान के सारी चीजें आती हैं सब नव कांस्यूइंट जोड़ करके उसके आपर निकाला जाता है तो वह तेंपर रहा है उसके बाद नंब्बे से लगातार बढ़ता आरा नीचे उत्रहेंगे पहले होता था कि यह कांस्टेंट पर कभी नीच करता था यह नहीं होने पाया और यह बढ़ता गया इसका हमने बड़े क्रोजली जब हम काम कर रहे थे अपने कार्षेत्र में थे राज्की निर्मानिंगम में बादों पर इसी हजरत गैंजी में चाहराहे को विधानसभा रोड को चौणी करने और यह करने की आवश्यक्त पर चर्चा हुई और विधानसभा में बढ़ते हुए आगे के लिए लोग भौन अब बन गया है लेकिन इसके लिए हम लोगों ने कहा कि बानों की शंख्या का देखा जाए दो चार साल और उसको देखा जा किस गति से बढ़ रहा है उसको मुल्टिप्लायर में देखा ज पर येर यहां से बाहन भुजतियां जिसमें दो लाख च्छतिस सैंटिस्ट हजार दो लाख एटीनाइन के करीब आपकी दो पहिया वाहन तीन पहिया वाहन इससे निकला कि छोटी गाड़ियां जो ज्यादा प्रोशन पैदा कर रहे हैं वर्डवाइज मुझे शुकता हु विश्व में है कुछ कंट्रीज यूके की और इनको ले लें बाकिस सब्सक्राइब चलना इस पर हमने एक सोध करना शुरू किया इसी वीज में आई स्टडी तो इसके स्टडी में आप आए उस सोध का विशा अलग है उसके चर्चा करेंग जीरो पालुशन सब्सक्राइब तो जब हमने 2011 में स्टडी करना शुरूप हिया तो मुझे लगा कि 79 से लेके 2007 2007 से लेके आगे की परिस्थितियों में बड़ा परिवर्तन है लगबग लगबग आप 33 परशेंट वह उन्नी सो 79 से और बर्फ जो आर्क्टिक सीजी से कहते हैं उत्री द्रूप की बर्फ वहां से गाइब है मतलब 2013 तक 33% बर्फ उत्री द्रूप की खतम हो चुकी दी मैं उसमें सर्प्राइज हुआ और हमने डाटा कहां से नाशा के मैप को उपर से जो सेटलाइट मैप उसको मिला न कि और उनके वेब्चाइट से देखा और उस पर हमने और इस्टडी शुरू कर दिया जब इस्टडी शुरू किया तो मुझे लगा कि यह बर्फ गाइब हुई गई कहां कम है नीचे ज़्यादा है तो कहें ने कहें उसमें आप वो और उसका कारण यह हुआ को धीरे धीरे आगे खिशकना शुरू हुआ यह कब से खिशकना शुरू हुआ यह कल्कुलेशन मुझे नहीं मिला लेकिन मैंने का कि एक बशक में हर हालत में मेजर स्टार्पूर्स अम इसे अमेरिका क्या जो छोड़ जहां करनाडा अमेरिका यूके जहां से महाशागर मिल रहा है वहीं पर यह जाकरके बर्प महां गिरेगी और बर्प का टेमपरेचर भी कमस कम हम से चलते हुए मायनिस से ऑप्टीश से से सेवेंटी से तक तो जरूर रहेगा चक्टाने जो किताब में 2012 में चपी लिख दिया में जर स्टाइमपूर्ट संबर निवार्शिटी नेक्स डिकेट अगले दर्शक में निवार्श है तुफानों से डूपे गा और एक उसके बाद पता लगा कि वो सितंबर के लिखा और तुफान सेंडी तुफान आया जिसमें 15 दिन वहाँ पर इतना तेज तुफान वारिश और तुफान का असर यह रहा कि ददश मीटर मूची लहरें जो हैं यह किस साल की बात कर रहे हैं जिब आपने दशक मेंज नव-दस साल में ऐसी घटना हो सकती है आपने 2011 में लिखा कि एक डशक माँ मेरे पास इत्रा प्रेट नहीं कबसे पिख़ना सुरू कबसे खिसरना सुरू तीस परसंट एक दिन में तो नहीं पिख़ जाती लेकिन अंदाज यह वहां कि कहीं कहीं बुधर्ट तो यह घटना वहां हो गई फिर वह हमें क्लाइमिट चेंज पर लिखने की और शक्ता पड़ गई उसके इस्टड़ी किया और वहीं आतर नहीं वहां एगिटर हमने क्लाइमिट चेंज पर लिखा जो जनवरी दोजार तेरा में शक्ति उसमें मैंने यह लिखा कि यहां तो बर्बारी तरीक इतनी ज्यादा होगी कि दद्दस फिट इसका आज की परिष्टिती में जो हमने लिखा है आज वह माइनस सिस्टी डिग्री इस साल आपने रिकार्ड किया है जनवरी में दिशंबर में दोजार बाइस और जनवरी दोजार तेईस में और दस दिन पंद्रा दिन वहां एमर्जेंसी घोसित हो गई ते रेड पड़े हुए जहां गाडियां वही रह गई टैंकर जहां रहे है वहां लोग कितने रूप अब यह तीन मीटर चार मीटर में दस से बार अब यह गटनाए रेगूलर बढ़ती गई उस दिन से और आज हम दोजार बाइस में देख रहे हैं यह गटनाए आ गई हैं जो हम दस साल के आकरे बता रहेते हैं तो दस साल 2022 हो गया है वो चीज़ें अपने आप दिख रहे हैं इसी वीच उसी किताब का एक अंस 2014 में अमेरिका ने हमें अन्मत ले करके यह बुक बच्चों के लिए त्यूंकि इस पर हमारा काफी वर्ड वा रिशर्च और इनुवेशन 2000 में खुला तो उसके मादम से इसको हम लोग चला रहे थे और यह जा करके उसको उन्होंने अपने पोरिकॉलम में जोड़ दिया और उसमें भी लिखा हुआ हैं दोजार थीस तक देर विल बी ट्रेसिज अप ग्लेशियर अंद अर्थ अर्थ शायद घर्मियों में कहीं कहीं बर्फ दिखेगी और आईपी सीसी ने अभी पिछले साल 2011 में और 211 में ये डिकलेर किया कि हो सकता 2030 से 40 की बीच में ग्लेशियर मिले ही ना धर्थी को ये भी एक प्रमाडिकता इस बुक की हो रही है कि जो लिखा है वो चल रहा है तो मेरा इसमें केवल सुझाओ है कि अब दच्छनी दुरूपर भी हमने काफी काम किया पाइन आइसबर्ग वहां टूटा उसके बारे में लिखा और चीजें लिखी हैं तो वो चीजें चल रही है और अब आने वाला समय बहुत खतरनाक है आप देखें हिंदुस्तान के बारे में में भी लिखा है आप तरि साइट से आप कौस्टल है चोथी साइट में हनौकर हमालया की हर हालक मी ऊपर बर toutes इसरा सबसे वड़ा है अगर देखा जाओतरी धुप से दच्छली दुप बढ़ा है तो यह बर्ब जाने से आपका हिमालिया धीरे धीरे वो बीचे से पहाड़िया उठ रही इसमें क्रेक और बारिस होती है तो उसके थू अंदर चले जा रहे हैं पेंक्रेट कर रहे हैं 2013 वो उसी समय हमने जिकर किया थे ये केवल इसी वज़ह से हो रहा है और आज मजलब 2013 में जो कंदार नात में जो गड़श सअवी थी वह गलेसियर टूटने के शेख वेरे से कोई यह वहां कि आप उस समय भी कहते हैं कि हमारे पहाड़ों पर रहने वालों को कहीं ने कहीं सुरक्षित अस्थानों पर बिस्थापित किया जाए उनका बनाए उनकी प्रापर्टी जो बीच बीच में आया करें जब कोई घटना हो अपना चले जाए सुरक्षित अस्थान पर वह जाएंगे वह परवाफ्रास्ट एक एक्षन होता है जब कोई चीज उपर से वजन कम होता है तो नीचे के दबाव उपर बढ़ने लगते हैं गैसे बाहर निकलने कोशिश करती है और पहाड़ी वह तूट जाते है और दूसरा एक है सबसे जाद ताइट उसमें प्लेटी वह अंदर में वह घुशने के कोशिश करती है तो वह भी एफेक्ट है छैपाट में पुरे वर्ड को बाटा गया है जिसमें इंडियन प्लेट भी है टेक्टानिक प्लेट तो उसका कारण है अभी आपने यह देखा इसमें तरकी तरकी का जो भुकंपा है वह भी यही यह काम चल रहा है लेकिन हमें सब को मिल जूल करके इस माना होता कि शुरक्षा के लिए कार करना है यह सबसे इंपॉर्टन चीज है तो आपने देखा कि बड़ी रोचक जानकारी हम लोग को डॉक्टर भरतराज सिंग ने दी है और जो इन्होंने कहा है कि हिमाले को लेके उन्होंने बॉन किया है जो तीसरा बड़ा ग्लेसियर है दुन्या में हिमाले है हमाले में भी जो भीरफि की जट्टानेश उनमें क्रैक साना शुरू हो गया है सुधा इसलशे से टूटाई इस वज़से केदारनाध की दुरगटना भी थी भविस में भी और दुरगटना हो सकती है जैसा उन्होंने बोला है दॉक्टर भातरा सिंग ने उन सुझाओं को सरकार माने तो न सरिफ हिमाले बलकि पूरा भारत सुरक्षित रहेगा वैसे चलते चलते उन्होंने ये भी बता दिया कि टर्की में जो भुकम पाया है उसका का प्रण भी Glacier के बर्ष का गलना है क्योंकि बर्ष गळने की वज़यर से धरती वजन कम हो रहा हु और धरती का जो लेयर है वो उपर आ रहा है कई जगह पर धरती उपर उट रही है जिसकी वज़़यर से फिक्सन हो रहा वे को लिखा होइड राहुल तिवारी के साथ मैं आलोग पाठक टोटल समाचार के लिए